जय हिंद एवरीवन। अक्सर बच्चों का एक सिंपल सा सवाल मेरे सामने होता है, मैम टाइम मैनेजमेंट कैसे करें? कभी भी टाइम मैनेजमेंट नहीं किया जाता, वर्क का मैनेजमेंट किया जाता है। टाइम तो अपने आप मैनेज हो ही रहा है, आपको वर्क मैनेजमेंट पे कैसे ध्यान देना है इसके बारे में आज फुल डिस्कशन होगा। जैसे ही दिन पास आते जा रहे हैं, मतलब नवंबर स्टार्ट हो गया और अगर हम देखें तो अप्रैल में आपका NDA का एग्जाम आने वाला है। अब आपके पास ये जो वक्त बचा हुआ है पांच महीने का, क्योंकि थर्टीन अप्रैल को एग्जाम है तो आप अप्रैल को काउंट मत करिए। ये जो आपके पास पांच मंथ का टाइम बचा हुआ है, इस पांच मंथ में आपके पास होल टोल सिलेबस क्या है और इसके लिए आपको कैसे स्ट्रेटेजाइज करना है खुद को, ये बहुत ही डिटेल्ड डिस्कशन है जिसको आपको समझने की बहुत ज्यादा जरूरत है। प्रिपरेशन गोल तक तभी पहुंचते हैं जब आपको पता हो सही रास्ता क्या चुना जाए ताकि आप अपने गोल को अच्छे से अचीव कर सकें। अब उसके लिए सिंपल स्ट्रैटेजीज को आज हम समझेंगे कि NDA के लिए आपके स्टडी प्लान्स 2025 फर्स्ट इनटेक के लिए क्या सेट मार्क्स होने चाहिए। सबसे पहली चीज आपको ये पता होना चाहिए कि NDA में दो पेपर है भाई, एक मैथ्स का पेपर है और जीएटी का पेपर है। जीएटी जब हम बोलते हैं तो दो तीन चीजें इसमें ऑलरेडी इंक्लूड हो रही है, इंग्लिश, साइंस और जीएस। अब मैथ्स, इंग्लिश, साइंस और जीएस, अब वास्ट सिलेबस को हम देखते हैं और देखते हैं वन बाय वन इनको कहां से और कितना कवर करें कि हमारा पूरा सिलेबस एक्चुअल में कंप्लीट हो जाए। तो सबसे पहले बात करेंगे हम मैथ्स के लिए। मैथ्स को पढ़ा कैसे जाता है। मैं आज कोई स्ट्रैटेजी बताने नहीं आई हूं आपको, मैं आपको ये बताने आई हूं कि आपको पढ़ना कैसे है। कई बच्चे बोलते हैं मैम सब कुछ पढ़ लिया लेकिन उसके बाद भी क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहे, तो वो भी चीजें हम देखेंगे। आपको पढ़ना कैसे है मैथ्स को खासकर। सबसे पहले आपको डेली आपका टारगेट क्लियर होना चाहिए। देखो पूरा सिलेबस तो बहुत वास्ट है, थर्टी वन थर्टी टू चैप्टर्स हैं आपके सामने, लेकिन उन चैप्टर में आपको पूरा सिलेबस एक बार पूरे अच्छे डिटेल से पता होना चाहिए और विद वेटेज पता होना चाहिए कि कौन सा चैप्टर कितने नंबर का आ रहा है। अब आप सबसे पहला काम करो कि आप सिलेक्टेड टॉपिक्स को कवर करिए। केवल और केवल सिलेक्टेड टॉपिक्स उठाइए, जैसे matrix and determinant, probability, statistics, trigonometry, function, vector three D, कुछ सिलेक्टेड चैप्टर लीजिए जिनको पढ़ने से आपकी कट ऑफ तो आराम से छुमंतर हो जाती है। एंड ट्रस्ट में अगर किसी ने दो मंथ भी मैथ्स लग करके पढ़ लेना तो मैथ्स की कट ऑफ वो आराम से निकाल सकता है। तो उसके लिए आपको ध्यान देना है कि सिलेक्टेड टॉपिक आप चुनिए वेटेज के अकॉर्डिंग और अपना टारगेट सेट करिए कि दो मंथ में मुझे ये टॉपिक खत्म करना है। लेकिन टॉपिक कैसे खत्म होता है ये भी बड़े इंपॉर्टेंट बात है कि आपने तो पढ़ लिया, आपके एंड से वाकई खत्म हो गया, लेकिन क्या वो वाकई खत्म हो चुका है कॉम्पिटिटिव लेवल पे भी? उसको चेक करने के लिए आपको करना क्या है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस उठाने हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस उठाने के बाद और कुछ सैंपल पेपर उठाने के बाद उन पेपर्स को आप लगातार दीजिए। चैप्टर वाइज मॉक टेस्ट भी आप परचेज कर सकते हैं या फिर आप फुल लेंथ मॉक टेस्ट भी दे सकते हैं। उन मॉक टेस्ट में, उन सैंपल पेपर में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आप उठाइए, आप देखिए कि एक्चुअल में यूपीएससी आपसे पूछ क्या रहा है।
आपका क्या लेवल है और यूपीएससी का क्या लेवल है, जब तक आप उन दोनों के लेवल को अपग्रेड नहीं करेंगे तब तक आप टारगेट को हिट नहीं कर पाएंगे। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, do revision maximum time. Revision करने का मतलब ये नहीं कि कॉपी उठाई, जो टीचर ने लिखा है उसके पन्ने पलटने शुरू कर दिए। मैथ्स का रिवीजन का तरीका बिल्कुल गलत है अगर आप ऐसा कर रहे हैं। मैथ्स का जब भी हम रिवीजन की बात करते हैं तो हम मल्टीपल क्वेश्चंस की बात कर रहे होते हैं, मल्टीपल एमसीक्यू क्वेश्चंस की बात कर रहे होते हैं, फॉर्मूले शीट की रिवीजन की बात कर रहे होते हैं। जब हम बात करते हैं तो हमें यहाँ पे ध्यान देना होता है कि वाकई में क्या जितने वेराइटी ऑफ क्वेश्चंस हैं उस चैप्टर से रिलेटेड, क्या हम उसको कवर कर पा रहे हैं। दूसरी बात, don't think maths is too tough. ये सबसे बड़ा मिथ है, आपको अपने दिमाग से निकालना पड़ेगा। मैथ्स बिल्कुल टफ नहीं है बच्चों। मैथ्स से जब आपको प्यार हो जाएगा, आपको लगाव हो जाएगा, मैथ्स से ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ आपको कुछ नहीं लगेगी। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि अपने सिलेक्टिव चैप्टर इंटरेस्ट के हिसाब से आप चैप्टर्स को ज़रूर सिलेक्ट कर लें। Practice and practice, practice is the key to success in mathematics. Next, how to do it. सबसे पहले किसी चैप्टर की थियोरी बनाई, फिर उसके पीवाईक्यू किए, और आपके पास जैसे MKC की पब्लिकेशन की बुक है जिसमें आपको प्रॉपरली टॉपिक वाइज क्वेश्चंस दिए हुए हैं। और थियोरी क्या है, थियोरी क्लासरूम विजिट करिए, है ना। ज-, कोशिश करिए कि आप ऑफलाइन आए। ऑफलाइन जब आप क्लासेस में बैठते हैं तो आपको थियोरी बहुत अच्छे से दिमाग में बैठ जाती है। ऑनलाइन बैचेस भी आप हमारे ले सकते हैं, लेकिन आप कहीं से भी पढ़िए, बट थियोरी आप प्रॉपरली अच्छे से अपनी कंप्लीट करिए विद फॉर्मूलाज। आप वन शॉट के चक-, चा-, चक्कर में बिल्कुल भी मत पड़िए, क्योंकि अक्सर बच्चा क्या करता है, यूट्यूब के वन शॉट के चक्कर में पड़ता है। वो कभी भी बच्चे को सक्सेस नहीं दिलाते हैं। One shot is only for revision, it's not for the content of preparation, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात, थियोरी आप कवर करिए, क्लासरूम लेक्चर्स प्रॉपर लीजिए, नोट्स प्रॉपर लीजिए। उसके बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और उसके ऊपर मॉक टेस्ट दीजिए। बुक्स में प्रॉपर आपको शफल करके questions topic easy to hard level दिए गए हैं, उनको दीजिए, और लास्ट में आप मॉक टेस्ट दीजिए। इसमें रिवीजन में आप फॉर्मूला शीट रख सकते हैं, अदरवाइज जो मेन तरीका है वो मॉक टेस्ट देने से ही आपको पता चलता है कि आपकी प्रिपरेशन कितने लेवल पे है। जीटी, जीटी की जब हम बात करते हैं तो उसमें आते हैं इंग्लिश, सबसे इंपॉर्टेंट। इंग्लिश को अगर हम ध्यान दें तो इसके कुछ सेक्शन ऑलरेडी डिवाइडेड है, vocab, grammar, reading comprehension. Reading comprehension कैसे स्ट्रॉन्ग करना है अभी उसके ऊपर भी बात करेंगे। तो वन टाइम इन्वेस्टमेंट है ये। वन टाइम इन्वेस्टमेंट जब हम कहते हैं उसका मतलब ये है कि एक बार आपको पूरी इंग्लिश पढ़नी ही पड़ेगी, इसमें कोई इफ बट नहीं है, क्योंकि जब एरर्स आते हैं तो वो किसी भी सेक्शन से आ सकते हैं। तो एक बार आपको इंग्लिश का पूरा सिलेबस कंप्लीट करना ही पड़ेगा। इधर वो वोकैब हो, वोकैब के लिए हमारी लेक्सिकन की बुक है जिससे हमेशा 80 टू 90% वोकैबुलरी आराम से फंस जाती है, तो उससे ज़्यादा बाहर जाने की ज़रूरत आपको है ही नहीं। तो आप वोकैबुलरी सेक्शन वहां से कवर करिए, साथ ही साथ ग्रामर सेक्शन क्लास नोट से आपके आराम से कंप्लीट हो जाएंगे। और उसके बाद रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। इंग्लिश को पढ़ने के कुछ अच्छे तरीके क्या हैं? सबसे पहले आप न्यूज़पेपर रेगुलरली पढ़िए, keep revising, revising your grammar rules. Grammar rules को जितनी बार आप रिवाइज करेंगे उतना ही आपको बेनिफिट मिलेगा। प्रिपेयर फॉर रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, भाई न्यूज़पेपर पढ़ोगे, आर्टिकल्स पढ़ते रहोगे तो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन और कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठाओ, उसके रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन सॉल्व करने शुरू कर दो।
Spotting error very very important, excel at spotting error. Spotting error के कुछ ऐसे पसंदीदा क्वेश्चंस होते हैं जो बार बार रेगुलेट करते हैं, तो उन पे जरूर कमांड करनी है। बिल्ड अ स्ट्रॉन्ग वोकैबुलरी, और इस वोकैबुलरी का काम तो एसएसबी में इटसेल्फ है, तो आप जो वोकैबुलरी पढ़ रहे हैं उसको डे टू डे लाइफ में बोलने का भी प्रयास करेंगे तो ऑलरेडी आप उससे हैबिचुअल हो जाएंगे। Work on your listening skills. भाई जैसे व-, अ, आप वेब सीरीज देख रहे हो या कोई मूवी देख रहे हो, तो आप कोशिश करिए कि आप उसका सबटाइटल इंग्लिश में एटलीस्ट ऑन कर दीजिए या आप मूवी को इंग्लिश में देखने की कोशिश करिए। जितनी ज़्यादा से वर्ड्स आप तरीके इंग्लिश को सुनने के सीखेंगे उतने ही फ्लुएंट आप हो जाएंगे इंग्लिश को बोलने में भी। और time management is very very important. English में वोकैबुलरी और साथ ही साथ रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को लेकर के आपका टाइम मैनेजमेंट करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। आगे जीएटी सेक्शन की बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट है साइंस। साइंस में जब हम बात करते हैं तो फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी तीनों की बात हो रही है। तो यहाँ पे हम केवल और केवल फोकस करा रहे हैं आपको केमिस्ट्री और फिजिक्स में, केमिस्ट्री और सॉरी केमिस्ट्री और बायोलॉजी पे। केमिस्ट्री और बायोलॉजी जो है वो आपकी अप टू नाइन्थ टेंथ लेवल की आती है। तो अगर आपने केमिस्ट्री उस लेवल की कंप्लीट कर रखा है, ट्रस्ट मी ऑन दैट, आप आराम से यहाँ से 25 के 25 सवाल उड़ा सकते हैं। आप इसकी रेफरेंस के लिए MKC पब्लिकेशन बुक भी ले सकते हैं और साथ ही साथ लूसेंट की बुक भी ले सकते हैं। लूसेंट की बुक से भी आप अच्छे से प्रिपरेशन कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, रट्टा नहीं लगाना है, उसको समझ के याद करना है। जितना प्रॉपरली आप समझ के याद रखेंगे उतना आपको प-, बेनिफिट होगा। रही बात फिजिक्स की, फिजिक्स के लेवल थोड़ा सा अपग्रेडेड होता है। फिजिक्स के जो 25 सवाल आएंगे वो आपके जेईई मेंस लेवल तक के सवाल आते हैं। कई बार सिलेबस फ्लक्चुएट, अ, लेवल थोड़ा फ्लक्चुएट करता है, लेकिन जेईई मेंस से टफ लेवल तो नहीं हो जाएगा। आप उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी फिजिक्स के लिए खासकर लगाने शुरू कर दिए, इसके लिए ज़रूरी नहीं है। Drill yourself on the core concepts, मतलब हमेशा कंसेप्ट्स पे काम करो, हमेशा तुरंत क्वेश्चन पे जंप मत करो। क्वेश्चंस तभी सॉल्व होंगे जब आपके कॉन्सेप्ट्स एकदम तैयार होंगे। Brush up on your maths, ठीक है, मैथ्स को एकदम अच्छे से, फॉर्मूला तो किसी कीमत पे भूलने ना पाए। और किस वैरायटी के क्वेश्चन, कभी-कभी खुद को सोचो कि अगर इस वैरायटी का क्वेश्चन बनेगा तो हम कैसे कर सकते हैं। अलग-अलग इनोवेशंस आपको दिमाग में अपने लाने चाहिए। Think conceptually, get in the study zone, ठीक है, अपने स्टडी जोन में रहिए क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। स्टडी जोन में रहना, अ, एक एनवायरनमेंट बना के रखना, एक अपना स्टडी टेबल बना के रखना, एक हैबिचुअल प्लानिंग। भाई टाइम मैनेजमेंट देखो तुम्हारे को करना ही है। आपके पास टोटल होते हैं 24 घंटे, और अगर हम 24 घंटे की बात करें बच्चों तो 24 घंटे को आप कैसे डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो? आप डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो टॉप 24 घंटे को 8 8 8 घंटे में। 8 घंटे आप अपना स्लीप साइकिल को दे दो, ठीक है, कोई बात नहीं। 8 घंटे प्रॉपर स्टडीज को होने चाहिए, और जो बचे एट घंटे, एट आवर्स हैं, मतलब अभी से अगर आप करोगे 8 घंटे की स्टडीज जो है आपकी वो बहुत इफेक्टिव हो जाएंगे। आपको कोई 10-12 घंटे रगड़ने की जरूरत नहीं है, ट्रस्ट मी ऑन दैट। इस 8 घंटे को यहाँ पे आप स्लीप के लिए रख लो, यहाँ आपको स्टडीज़ के लिए प्रॉपर हर सब्जेक्ट को देना है और ये जो बचे आठ घंटे हैं इसको आप दो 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 घंटे करके डिस्ट्रीब्यूट कर लो। दो घंटे अपने दिन भर में खाने पीने के लिए रख लीजिए, दो घंटे अपने कुछ हॉबीज़ को डेवलप करने के लिए रखिए, दो घंटे केवल रीडिंग के लिए या फ्रेंड्स के साथ घूमने निकल गए या कुछ ऐसे इनोवेटिव चीज़ें करने पे निकल गए। तो ये जो दो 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 करके घंटे जो आपके डिस्ट्रीब्यूटेड हैं ये आपके दिमाग में एकदम स्केड्यूल्ड होने चाहिए कि आपको कैसे इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो ये जो ट्रिपल एट की थियोरी है इसको ज़रूर अपने डेली दिनचर्या पे आप लाइए, आप वाकई सक्सेसफुल होकर के निकलेंगे। आगे अगर हम बात करें जीएस, जीएस के जब हम बात करते हैं तो बेटा देखो उसमें क्या क्या आ रहा है। हिस्ट्री जिसमें ऑलरेडी मिडवल, एंशिएंट और मॉडर्न हिस्ट्री है, geography, Indian geography, world geography, polity, economics और करंट अफेयर, इस सारे को मिला करके हम क्या बोल रहे हैं, जीएस। अब ये सिलेबस इतना ज़्यादा वास्ट है कि इसको कवर करना वाकई चैलेंजिंग होता है, लेकिन हाँ अगर आपको एक प्रॉपर बढ़िया सा टीचर मिल जाए जो जिसको ऑलरेडी यूपीएससी की पूरी रिसर्च हो कि वाकई यूपीएससी क्वेश्चन पूछता कहाँ से है, यूपीएससी का दिमाग कहाँ पे है। जब भी आप एमसीक्यू के क्वेश्चन करें जीएस के खासकर, तो आप उन क्वेश्चंस के जो सॉल्यूशन है उसको तक तो आप समझिए, लेकिन जो बचे तीन ऑप्शन आपके सामने होते हैं उसके ऊपर भी रिसर्च जरूर कर लिया करिए कि यूपीएससी ने अगर वो तीन ऑप्शन दिए तो वो किस लिए दिए हैं। साथ ही साथ आप हमेशा लूसेंट जरूर रखें अपने पास, एक सब्जेक्टिव और एक ऑब्जेक्टिव जो आपकी जीएस की प्रिपरेशन को वाकई बूस्ट अप करेगा और रिवीजन के लिए होती है लूसेंट। आपको अगर कॉन्सेप्ट पढ़ने हैं, थियोरी पढ़नी है तो उसके लिए आपको क्लासरूम में प्रॉपर एक लेक्चर सुनना पड़ेगा, उसके बाद ही जीएस प्रिपेयर हो सकती है और इफेक्टिव लेक्चर्स होने चाहिए आपके ये। और साथ ही साथ इनकी बुक जो आपको टॉपिक वाइज प्रॉपर क्वेश्चंस भी दे और यूपीएससी लेवल तक को आपको मिसलेनियस क्वेश्चंस भी प्रोवाइड करें। नेक्स्ट अगर हम बात करें आगे की, तो जीएस के लिए सबसे इंपॉर्टेंट जीएस प्रिपेयर करने का तरीका है quiz. The more you will be available to the quiz of for GS, उतनी ही ज़्यादा आपकी प्रिपरेशन अच्छी हो जाएगी। Mock test and PYQs, syllabus को समझना बेहद ज़रूरी है जीएस का, वेरी गुड, क्योंकि सिलेबस इतना ज़्यादा वास्ट है कि अगर आप उसको पढ़ना शुरू करें तो आप जीवन काल तक कभी उसे खत्म नहीं कर सकते। लेकिन जो स्मार्ट स्टडी करता है उसको पता होता है कि क्वेश्चन कहाँ से आने हैं। चीज़ों को कहानी की तरह समझ लेना ही ज़रूरी है। जितनी अच्छी हिस्टोरिकल फॉर्म में सुनोगे, जितनी अच्छे क्लास लेक्चर्स को लोगे, उतना ही ज़्यादा बेनिफिट पड़ेगा। चीज़ों को रटना बंद कर दीजिए, है ना, रटना बंद कर दीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। self-study के कुछ की पॉइंट्स लास्ट में मैं आपको देना चाहूंगी। Make notes every day, test yourself regularly. Second important बात, create a personalise study space. ठीक है, अपना एक मतलब एक क्रिएटिव पर्सनलाइज स्पेस होना चाहिए जहाँ पे आपको पढ़ने में बहुत मजा आए, है ना। Study in a way that works for you. आप अपने तरीके से पढ़िए, किसी से नो कंपैरिजन। हमेशा कोई सामने वाला क्या कर रहा है दैट डजेंट मैटर. आप कितने तरीके से, आप किस तरीके से चीज़ों को पढ़ सकते हैं, आप तेज़ भी पढ़ सकते हैं, आप धीमे भी पढ़ सकते हैं, वो आपकी स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, आपकी मेहनत है वो।
Be consistent, that is very important. चार दिन पढ़ करके फिर आठ दिन मस्ती मारना कोई आपको किसी एंड तक नहीं ले जाएगा, that is really true. तो बेटर है कि आप कंसिस्टेंट रहें अपनी प्रिपरेशन को लेकर के। स्टे ऑर्गेनाइज्ड। 888 डिस्ट्रीब्यूशन करके दिया है, तो अपनी स्ट्रैटेजी को फॉलो करो और वाकई कमेंट सेक्शन में बताओ क्या ये प्रॉमिस करते हो कि अगला 2025 आप वाकई फोकस करने के लिए तैयार हैं। जय हिंद, जय भारत।